सिटी पैलेस में प्रवेश को लेकर मेवाड़ के पूर्व राज परिवार के बीच उपजा विवाद सड़कों पर आ गया है। धूणी स्थल जाने के जिद पर अड़े विश्वराज सिंह मेवाड़ के पक्ष में जमकर नारेबाजी हुई। पुलिस की बैरिकेडिंग तोड़ने का प्रयास किया गया। हालत नाजुक देख कलेक्टर ने कई बार बातचीत का प्रयास किया, लेकिन पूर्व राज परिवार से जुड़े दोनों पक्ष अपनी अपनी बात पर अड़े रहे। रात करीब 11 बजे विश्वराज सिंह के समर्थक के पक्ष के लोगों ने जबरन सिटी पैलेस में घुसने का प्रयास किया तो सिटी पैलेस से पथराव हुआ। ईंट पत्थर, कांच की बोतलें आदि बरसाए गए। ऐसे में दो पुलिसकर्मियों समेत चार जन घायल हो गए। तो क्या है आज के सवाल, यह भी आपको बताते हैं। दरअसल आज सवाल पहला यह है कि मेवाड़ के राज परिवार में आखिर विवाद क्यों हुआ? यह पूरा पथराव, ये विवाद आखिर इसकी वजह क्या है? वहीं दूसरा सवाल, सिटी पैलेस में मचे हंगामे की आखिर पूरी कहानी क्या है? इस पूरे मामले की जड़ तक हम आपको पहुंचाएंगे। क्या है आखिर इस पूरे विवाद की वजह, यह आपको समझाएंगे। तीसरा सवाल, आखिर क्या है धूणी दर्शन की परंपरा? दरअसल ये धूणी दर्शन जिसको लेकर विश्वराज सिंह मेवाड़ सिटी पैलेस में एंट्री करने को लेकर जिद कर रहे थे, या यूं कहें कि कवायद कर रहे थे, आखिर ये धूनी दर्शन क्या है और इस पर विवाद क्यों मचा? चौथा सवाल, दरअसल ये जो राज परिवारों के बीच का विवाद है ये कब से चला आ रहा है, ये भी आपको बताऊंगा। नमस्कार, TV9 Rajasthan पर आज की INSIDE STORY के साथ मैं हूं भविष्य त्यागी। मेवाड़ के पूर्व राज परिवार के सदस्य विश्वराज सिंह और उनके समर्थकों को udaipur के सिटी पैलेस में प्रवेश नहीं करने को लेकर जमकर बवाल हुआ। मेवाड़ के पूर्व राज परिवार के मुखिया को गद्दी पर बैठाने के बाद बाकी रस्मों को निभाने के लिए विश्वराज अपने समर्थकों के साथ सिटी पैलेस पहुंचे थे। हालांकि उन्हें सिटी पैलेस में प्रवेश नहीं करने दिया गया और सिटी पैलेस के अंदर से पथराव किया गया। इसके बाद सिटी पैलेस के बाहर भारी पुलिस बल की तैनाती की गई। आइए जानते हैं कि मेवाड़ के पूर्व राज परिवार का विवाद क्या है और आखिर सिटी पैलेस में मचे घमासान की असली वजह क्या है। बीजेपी विधायक विश्वराज सिंह को चित्तौड़गढ़ के किले में आयोजित एक कार्यक्रम में मेवाड़ के पूर्व राज परिवार के मुखिया की गद्दी पर बैठाने की रस्म निभाई गई। विश्वराज के पिता महेंद्र सिंह मेवाड़ का इस महीने के शुरू में निधन हो गया था। विश्वराज मेवाड़ को गद्दी पर बैठाने का दस्तूर कार्यक्रम चित्तौड़गढ़ किले के फतेह प्रकाश महल में आयोजित किया गया और इसमें कई राज परिवारों के प्रमुख शामिल हुए।
अरविंद सिंह ने दस्तूर कार्यक्रम के तहत विश्वराज के एकलिंगनाथ मंदिर और udaipur में सिटी पैलेस में जाने के खिलाफ सार्वजनिक नोटिस जारी किया। आपसी पारिवारिक विवाद के बीच arvind singh mewar और उनके बेटे lakshyaraj singh ने इसे पूरी तरीके से गैरकानूनी कहा है। arvind singh mewar का कहना है कि मेवाड़ राजघराना एक ट्रस्ट के जरिए चलता है, जिसका संचालन उनके पिता ने उन्हें दे रखा है। ऐसे में राजगद्दी का अधिकार उनके और उनके बेटे का है। मेवाड़ के पूर्व राजघराने की नई पीढ़ियों में मालिकाना हक को लेकर विवाद चल रहा है। इनका मैनेजमेंट नौ ट्रस्ट के पास है। राजघराने की गद्दी को संभालने के लिए महाराणा भगवत सिंह ने महाराणा मेवाड़ चैरिटेबल फाउंडेशन संस्था शुरू की। यह संस्था udaipur में सिटी पैलेस संग्रहालय चलाती है। खैर, बीती रात जो पूरा हंगामा हुआ वो धूनी दर्शन करने के लिए हुआ था। इसके लिए udaipur के दोनों राज परिवार एक बार फिर आमने सामने आ गए। ऐसे में लोगों के मन में सवाल उठने लगा कि आखिर ये धूनी दर्शन होता क्या है, आखिर क्यों इसके लिए दो राज परिवार आपस में भिड़ गए। तो यहां हम आपको आपके मन में उठ रहे सभी सवालों का जवाब बताते हैं। मेवाड़ में परंपरा है कि जब भी कोई नए दीवान राजगद्दी पर आसीन होते हैं और राज तिलक के बाद वो धूनी दर्शन करने के लिए जाते हैं। राज तिलक के बाद अगर धूनी दर्शन और इसके बाद दीवान एकलिंग जी का दर्शन नहीं करता तो राज तिलक अधूरा माना जाता है। दोनों दर्शन करने के बाद ही राज परिवार में व्याप्त शोक जो होता है वो खत्म होता है। इसी दर्शन के लिए और शोक को खत्म करने के लिए udaipur के नए दीवान विश्वराज सिंह सिटी पैलेस पहुंचे थे, लेकिन वहां पहले से मौजूद उनके चाचा arvind singh mewar ने उन्हें जाने से रोका। कारण बताते हुए चाचा arvind singh mewar ने विश्वराज सिंह पर आरोप लगाया कि वो महाराणा मेवाड़ चैरिटेबल ट्रस्ट के सदस्य नहीं हैं, इस कारण वो धुनी दर्शन के लिए महल के अंदर नहीं जा सकते। इसके बाद दोनों पक्षों की ओर से तनाव बढ़ गया और समझौते की बात हुई, लेकिन कोई फायदा नहीं हुआ। यह घटना तब घटी जब विश्वराज सिंह मेवाड़ अपने समर्थकों के साथ udaipur के सिटी पैलेस में धूनी दर्शन के लिए पहुंचे और उन्हें महल में प्रवेश नहीं करने दिया गया। इसके बाद स्थिति इतनी तनावपूर्ण हुई कि देर रात तक महल के बाहर और अंदर के लोगों के बीच पत्थरबाजी हुई। पुलिस की भारी तैनाती के बावजूद विवाद थमने का नाम नहीं ले रहा था। घटना की सूचना मिलते ही जिला प्रशासन के अधिकारी मौके पर पहुंचे। udaipur के डीएम और सिटी एसपी भी वहां मौजूद रहे। प्रशासन ने तुरंत उस स्थान पर एक रिसीवर नियुक्त किया जहां दर्शन को लेकर विवाद हुआ था। इसके अलावा प्रशासन ने लोगों को समझाने की कोशिश की ताकि स्थिति को शांत किया जा सके। हालांकि रात भर स्थिति तनावपूर्ण बनी रही।
मेवाड़ की परंपरा के मुताबिक राजतिलक तब तक अधूरा माना जाता है जब तक धूनी दर्शन और एकलिंग जी के दर्शन न कर ले जाएं। फिलहाल धूनी दर्शन को लेकर विवाद के कारण विश्वराज सिंह मेवाड़ का राजतिलक अभी अधूरा ही माना जा रहा है। राजघराने की परंपराओं के मुताबिक ये स्थिति बेहद गंभीर है। बता दें कि मेवाड़ राजघराने के दो प्रमुख परिवारों के बीच संपत्ति को लेकर लंबे समय से विवाद चल रहा है। महाराणा प्रताप के वंशज अरविंद सिंह और महेंद्र सिंह दोनों भाई हैं और उनके बीच संपत्ति के अधिकारों को लेकर कई कानूनी विवाद चल रहे हैं। इन मामलों में एकलिंग जी मंदिर और सिटी पैलेस समेत कई संपत्तियां शामिल हैं, जहां अरविंद सिंह ट्रस्ट के सर्वेयर के रूप में कार्य कर रहे हैं। हाल ही में महेंद्र सिंह मेवाड़ का निधन हुआ, जिसके बाद उनके बेटे विश्वराज सिंह का राजतिलक हुआ, लेकिन धूनी दर्शन को लेकर यह विवाद बना हुआ है। udaipur डीएम अरविंद पोसवाल पत्रकारों से बातचीत करते हुए उन्होंने कहा कि कानून व्यवस्था की स्थिति पूरी तरह से अब नियंत्रण में है। उन्होंने कहा कि हमारे प्रतिनिधि और समाज के अन्य प्रतिनिधियों के साथ बातचीत चल रही है। कुछ मुद्दों पर सहमति बन भी चुकी है, हालांकि कुछ बातों पर अभी भी विवाद कायम है और सहमति नहीं बन पाई। प्रशासन ने सभी से अनुरोध किया कि वो बातचीत में सहयोग करें और जो भी कानूनी कार्रवाई होनी है वो की जाएगी। उन्होंने कहा कि जो छोटी मोटी घटनाएं हुई उनके बारे में प्रशासन और पुलिस कार्रवाई कर रहे हैं। वर्तमान में स्थिति पूरी तरह से सामान्य है और लोग महल से बाहर निकलने लगे। डीएम ने आगे कहा कि विवादित स्थान धूनी स्थल को लेकर रिसीवर नियुक्त किया गया। उन्होंने स्पष्ट किया कि अगर कोई मुकदमा दर्ज कराना चाहे तो वो कर सकता है। चलिए आपको बताते हैं आखिर ये विवाद शुरू कहां से हुआ जो संपत्तियों को लेकर दोनों राज परिवारों के बीच विवाद चल रहा है। दरअसल मेवाड़ में 1955 में भगवंत सिंह महाराणा बने थे। उनके जीवन काल में ही संपत्ति को लेकर यह विवाद शुरू हुआ था। दरअसल जब भगवंत सिंह ने मेवाड़ में अपनी पैतृक संपत्तियों को बेचना या लीज पर देना शुरू किया तो ये बात उनके बड़े बेटे महेंद्र सिंह को पसंद नहीं आई। नाराज महेंद्र सिंह ने अपने पिता के खिलाफ केस दायर कर दिया और पैतृक संपत्तियों को हिंदू उत्तराधिकार कानून के तहत बांटने की मांग की। इसके बाद भगवंत सिंह ने 15 मई उन्नीस सौ चौरासी को अपनी वसीयत में छोटे बेटे अरविंद सिंह को संपत्तियों का एग्जीक्यूटर बना दिया। साथ ही महेंद्र सिंह को ट्रस्ट और संपत्ति से बेदखल कर दिया। वहीं उसी साल 3 नवंबर को भगवंत सिंह का निधन हुआ और तभी से यह विवाद चलता आ रहा है। खैर, आपको INSIDE STORY की ये वीडियो और जानकारी कैसी लगी कमेंट करके हमें जरूर बताइएगा। आप भी इस मामले पर कुछ कहना चाहते हैं तो कमेंट बॉक्स आपके लिए खुला हुआ है। अपनी बात, अपना सवाल, अपनी राय कमेंट बॉक्स के जरिए आप हम तक पहुंचा सकते हैं। Rajasthan से जुड़ी और भी तमाम खबरों को सबसे पहले जानने के लिए सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। TV9 Rajasthan, नमस्कार।